This is in God's heart for 2024, for you and for me. दो हजार चॉबीस में आपके और मेरे लिए यही तो परमेश्वर का रिद्य है. He showed me Revelation 3, 8 to 10. उसने मुझे प्रकाशित वाक्या ध्या तीन वचन आठ से दस बताया. This is an abridged version relevant to us. यह तो निश्ची एक ऐसा वचन है जो हमारे लिए बहुत ही अभारिक है. Secondly, he is going to make all the liars, the agents of Satan to come and fall at the feet of God's people saying, God loves you, God loves you. और वो ऐसे करेंगे कि शैतान के जो लोग, जो जूट बोलते हैं उन सभी लोगों को, परमेश्वर के लोगों के पैनों तले वो लेकर आएंगे और वो लोग कहेंगे कि परमेश्वर तुमसे प्रीम करता है, तुमसे प्रीम करता है. और तीसरी बात ये है कि पूरी पृत्वी के रहने वालों को परखने के लिए, पूरे संसार के उपर में परिक्षा का बड़ा समय आने वाला है. लेकिन भूत्काल में आपके सारी परिक्षा के समय में आपने पूरी रीटी से उस पर भरोसा रखा, इसलिए परमेश्वर आपको पूरी तरह से सुरख्षित रखेंगे. और मैं खास करके भी बताना चाहता हूं कि परमेश्वर ने मुझे क्या दिखाया. हर एक बंधन जो परमेश्वर के लोगों को आगे बढ़ने से रोकता था, वो तोड़ दिया जाएगा. हमें आवश्य ही खुला द्वार दिया जाएगा. तीसरी बात प्रभू ने मुझे से कहा, कि मेरे लोग फिर से कभी बंधन और कलेश को नहीं सहेंगे. और जब तक कि मेरे लोग जाकर दूसरे लोगों को बंधन में से छुडाएंगे, मैं कभी अपने लोगों को बंधन में आने नहीं दूंगा. मेरे प्यारे दोस्तों, सारे कलेश में आपने जो विश्वास्जियों के रीची से महाँ पर मेहनत की है, उसका प्रतीफल दो हजार चॉबीस में आ रहा है. और ये निश्चे भविश्वाणी के कारण आपकी संतान जो आपके जो पच्ची हैं, सान सारे कामों में भी महान उचाईयों पर पहुंचेंगे, जैसे कि दानियल पहुंचा. और अंत में ये साल दो हजार चॉबीस, जो उसके नाम को लेकर चलते हैं, परमेश्वर उन्हें अलंकृत करेंगे. हमारे बच्चों के जीवन में पूरी होज़ाएं, और सेवकाई में पूरी होज़ाएं, परमेश्वर कहता हैं कि बढ़ो, और मेरे राज्जी को बढ़ाओ, मैंने तुम्हारे सामने खुला द्वार रखा है, धन्यवाद प्रभू, धन्यवाद स्वामी, प्रभू धन्यवाद कि आपने हमसे बातीं की हैं, अब रात्ना करते हैं प्रभू की ये वचन जो अभी बताया गया है, ये तो निश्चे से देखा जाएगा, पवित्रा आत्मा की सामत के द्वारा ये पूरा किया जाएगा, और ये तो सामत के शेतर में चली जाए, और ये शैतान के कामों को नाश करने के लिए चली जाए, आपके लोगों के मन में ये देखाल और शान्ती लाने के विए चली जाए, ओद्वार खोल तीजिए, बात परभू, आप इन्हें सिद्द बनाएंगे, prophecies to fulfillment in the name of Jesus Amen and Amen God bless you have a wonderful year 2024